Hello dear children, welcome to my YouTube channel Ashishacademy. Dear, in this video I am going to tell you alkanes, alkenes, alkynes. Dear, if you are new on my channel, please subscribe my channel for new video update. चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, what are alkanes, alkenes and alkynes. अब डिफरेंस बताना है Alkanes, alkenes, alkynes में, इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है। बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Alkanes की। तो Alkanes क्या होते हैं, चलिए देख लेते हैं। <clears throat> Alkanes are saturated hydrocarbons in which in which there is only a single bond. इसमें क्या होता है, सिंगल बॉन्ड से, अ, जो कार्बन एटम जो होते हैं वो क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। ठीक है, तो क्या कहा गया है इन्होंने, alkanes are saturated hydrocarbon in which there is only single bond between the carbon atoms and carbon and hydrogen atoms. ठीक है, तो कार्बन और हाइड्रोजन एटम्स के बीच में इसमें क्या होता है, सिंगल बॉन्ड से कार्बन और हाइड्रोजन बॉन्ड कनेक्टेड होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इनका जनरल फार्मूला क्या होता है एल्केन का। जनरल फार्मूला ऑफ एल्केन का हो जाएगा आपका C N H two N N plus two. ठीक है, ये C N H two N plus two किसका हो जाएगा, जनरल फार्मूला ऑफ एल्केन। अब यहाँ पर एन क्या है, एन जो हो जाएगा कार्बन एटम्स क्या है, क्या है एन क्या है यहाँ पर, कार्बन एटम्स हैं। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? यदि आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। तो अब सबसे पहला मेंबर क्या है इसका, सबसे पहला मेंबर हो जाएगा मीथेन। मीथेन, अब मीथेन का फार्मूला क्या होगा, सी एच फोर। ये इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा, कार्बन और hydrogen single bond, hydrogen single bond, hydrogen single bond और हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड, ये स्ट्रक्चर हो जाएगा आपका मीथेन का। ठीक है, अगला देखिए सेकंड की बात करते हैं। सेकंड में क्या आ जाएगा, एथेन। <clears throat> इसमें कुछ नहीं करना है, एथ प्लस एन, मतलब एल्केन फैमिली का है तो एथ प्लस एन कह देंगे तो इसका बन जाएगा क्या, एथेन। ठीक है, तो एथेन का फार्मूला होता है सी टू एच सिक्स। अब बात करते हैं प्रोपेन। तो प्रोपेन का क्या होगा, प्रोपेन का हो जाएगा C three H eight, C three H eight इसका होगा, ये हो जाएगा आपका प्रोपेन का हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा। आगे देखिए अगला ब्यूटेन की बात करते हैं। ब्यूटेन में क्या होगा, ब्यूटेन का हो जाएगा सी फोर एच, क्या हो जाएगा, सी फोर एच टेन हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा ब्यूटेन। इसमें और इजी वे है कि सब में सी एच टू जोड़ते जाइए, नया फार्मूला बनता चला जाएगा। जैसे देखिए पेंटेन, तो पेंटेन में क्या होगा, सी फाइव एच ट्वेल्व। अब सी फाइव एच ट्वेल्व में सी एच टू ऐड करिए तो सी सिक्स क्या बन जाएगा, फोर्टीन बन जाएगा। चेक कर लीजिए, इसका क्या हो जाएगा, हेक्सेन। हेक्सेन देखिए, हेक्सेन का फार्मूला क्या होगा, सी सिक्स एच C six H fourteen, C six H fourteen किसका होगा? ये हेक्सेन का हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? आगे देखिए, आगे क्या होता है? हेप्टेन। तो हेप्टेन का क्या होगा? सी सेवन एच सिक्सटीन, इसमें सी एच टू ऐड करते जाएंगे तो ये बन जाएगा आपका हेप्टेन का फार्मूला। ओके स्टूडेंट्स, ये बोर्ड एग्जाम के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये टेंथ क्लास के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको आप सभी लोग अच्छे से देखिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। आगे देखिए, ऑक्टेन, ऑक्टेन का क्या होगा? सी एट एच एटीन, ये हो जाएगा ऑक्टेन। आगे देखिए, नॉन एन, नॉन एन का क्या होगा? नॉन एन का हो जाएगा C nine H, C nine H क्या हो जाएगा? ट्वेंटी हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, टेन की बात करते हैं। डीकेन, डीकेन क्या होगा? डीकेन का हो जाएगा C ten H twenty two हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, ये हो जाएंगे एल्केन फैमिली के मेथेन से लेके डेकेन तक फार्मूले हो गए। इनको आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा और अच्छे से राइट कर लीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। आगे देखिए, हम अगली बात करते हैं, एल्कीन्स की बात करते हैं। सबसे पहले क्या था? Alkanes था, अब क्या है? एल्कीन्स। तो एल्कीन्स क्या होते हैं? एल्कीन्स ऐसे होते हैं hydrocarbons in which two carbons, इसमें क्या होते हैं? टू कार्बन्स, अ, एटम्स जो होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं, या टू कार्बन एटम्स और bonded by a double bond. ये क्या होते हैं? ड-, डबल बॉन्ड से कनेक्टेड होते हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं? एल्कीन्स कहते हैं। एल्कीन्स कहते हैं। इनकी बात करते हैं, इनका जनरल फार्मूला की बात करते हैं तो इनका जनरल फार्मूला हो जाएगा आपका, चलिए देख लेते हैं जनरल फार्मूला ऑफ एल्कीन्स। बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं, ये हो जाएगा आपका C N S two N, ये हो जाएगा आपका एल्कीन का फार्मूला, ठीक है। और एन प्लस टू हो जाएगा तो Alkanes हो जाएगा। तो C N S two N क्या होगा? Alkanes. वेयर एन इज क्या है? एन जो होएगा आपका नंबर ऑफ कार्बन एटम, ठीक है, नंबर ऑफ कार्बन एटम्स है ये एन यहाँ पर। आगे देख लेते हैं, बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो को अंत तक देखें। ओके स्टूडेंट्स, आगे देखते हैं। अब इसमें सबसे पहला क्या होगा? सबसे पहला होगा एथीन। एथीन का फार्मूला क्या होगा? सी टू एच फोर। ये किसका है? एथीन का होगा। अब एथीन के बाद प्रोपेन आता है, बट ईन लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? प्रोपीन। अब ये स्ट्रक्चर हो जाएगा, कार्बन और हाइड्रो, कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड कनेक्टेड है और हाइड्रोजन हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड, ये हो जाएगा आपका एथीन का हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आया? आगे देखिए, अब ये हो जाएगा प्रोपीन। प्रोपीन का क्या होगा? प्रोपीन का हो जाएगा सी थ्री एच, ये हो जाएगा आपका सी थ्री एच सिक्स। अब इसमें कुछ नहीं करना है, ईन वाले में कार्बन में कार्बन का हाइड्रोजन में डबल कर दीजिए और वो नेक्स्ट मेंबर का निकल आता है। अब अब क्या होगा ब्यूटीन। अब ब्यूटीन का क्या होगा, ब्यूटीन का फार्मूला होगा C four H eight. C four H eight किसका होगा, ये ब्यूटीन का हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? यदि आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। आगे देखिए पेंटीन, तो पेंटीन का क्या होगा, सी फाइव एच टेन, क्योंकि कार्बन फाइव है तो फाइव टू ज़ा टेन, हाइड्रोजन एट टेन कर दीजिए, तो C five H ten pentene का होगा। हेक्सीन की बात करें, हेक्सीन में हो जाएगा C six H twelve, C six H twelve किसका होगा, हेक्सीन का हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? आगे देखिए, आगे की बात करें हेप्टीन की बात करते हैं। हेप्टीन में क्या होगा, हेप्टीन का फार्मूला होगा C seven H fourteen. C seven H fourteen किसका होगा, ये हेप्टीन का हो जाएगा। ठीक है, हमने क्या बताया है, ये डबल बॉन्ड से कनेक्टेड है तो उसमें इन कर देंगे, सिंगल बॉन्ड से कनेक्टेड है तो एन कर देंगे। अब देखिए ऑक्टीन, ऑक्टीन में क्या होगा, C eight, C eight H क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। ये क्या होगा, ऑक्टीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नॉन इन की बात करें, नॉन इन में क्या होगा, C nine, C nine H eighteen, क्योंकि नाइन टू जा कितना होगा, एटीन, तो ये डबल कार्बन में डबल करके हाइड्रोजन में कर दीजिए और ये बन जाएगा ईन फैमिली के मेंबर बन जाएंगे। आप एक और काम कर सकते हैं, सब में सी एच टू ऐड करते जाएंगे तो नया मेंबर बनता जाएगा और वो नया फार्मूला बनता जाएगा। टेन से क्या होगा, डेकीन, डेकीन की बात करें, इसका हो जाएगा आपका सी टेन एच ट्वेंटी, ये हो जाएगा आपका डेकीन का फार्मूला। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? यदि आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सॉरी थर्ड क्या है, एल्काइंस। अब एल्काइंस क्या होते हैं, एल्काइंस देखिए, एल्काइंस हाइड्रोकार्बन्स ऐसे होते हैं जिसमें कहा जाए इन विच टू कार्बन, दो कार्बन एटम्स होते हैं, आर बॉन्डेड, एक दूसरे से बॉन्डेड होते हैं, कनेक्टेड होते हैं by triple bond, triple bond से। अब वो कैसे, चलिए देख लेते हैं ट्रिपल बॉन्ड से कनेक्टेड कैसे होते हैं। बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। General formula of, general formula of alkynes, तो एल्काइंस का जनरल फार्मूला क्या होगा, एल्काइंस का जनरल फार्मूला हो जाएगा आपका C N H two, C N H two N minus two हो जाएगा। ये क्या होगा आपका जनरल फार्मूला ऑफ एल्काइंस। ठीक है, Alkanes में क्या था, C N H two N plus two था, Alkenes में क्या था, C N H two N था, और एल्काइंस में हो जाएगा C N H two N minus two. अब इसके हिसाब से आप टेन तक फार्मूले आप नए नए बना सकते हैं। चलिए चलिए देख लेते हैं, एग्जाम्पल की बात करते हैं। एग्जाम्पल में कौन सा आएगा, सबसे पहला क्या होगा, सबसे पहला हो जाएगा एथाइन। एथाइन के बाद क्या आएगा, एथाइन के बाद आएगा प्रोपाइन। तो चलिए एथाइन का फार्मूला हम बाद में देख लेते हैं, पहले प्रोपाइन का देख लेते हैं। इसका क्या हो जाएगा, C three H सी थ्री एच क्या हो जाएगा फोर। इसमें क्या करना, कार्बन में हाइड्रोजन का डबल करके उसमें टू माइनस कर देना, ये आपका नए नए फार्मूले निकल के आ जाएंगे। एथाइन का फार्मूला क्या होता है, एथाइन का हो जाएगा आपका, एथाइन का होगा सी टू एच टू हो जाएगा, ये हो जाएगा एथाइन। और एथाइन के बाद क्या आता है, प्रोपाइन आता है। चलिए आगे देख लेते हैं, एथाइन हो गया, प्रोपाइन हो गया। अब हम बात करते हैं किसकी, ब्यूटाइन की बात करते हैं। ब्यूटाइन का फार्मूला क्या होगा, तो ब्यूटेन में क्या होता है, तो सी फोर और सी फोर, फोर टू जा एट, एट माइनस टू क्या करेंगे, नया फार्मूला बन जाएगा सिक्स। ये किसका हो जाएगा, ब्यूटाइन का हो जाएगा। आगे देखिए पेंटाइन, इसी तरह पेंटाइन में भी क्या करना है, सी फाइव, फाइव टू जा टेन माइनस टू, नया नया फार्मूला क्या बनेगा, सी फाइव एच एट। ये किसका हो जाएगा, पेंटाइन का हो जाएगा। इनमें जो कार्बन कार्बन जो कनेक्टेड होंगे, कार्बन कार्बन, वो ट्रिपल बॉन्ड से कनेक्टेड होंगे। फिर आगे क्या आएगा, हेक्साइन आएगा। हेक्साइन में क्या होगा, <clears throat> सी सिक्स एच क्या आ जाएगा, सी सिक्स एच टेन, क्योंकि सिक्स टू जा टेन, सॉरी सिक्स टू जा ट्वेल्व माइनस टू क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। आगे देखिए हेप्टाइन, हेप्टाइन में क्या होगा, हेप्टाइन में हो जाएगा सी सेवन एच क्या हो जाएगा, सी सेवन एच ट्वेल्व हो जाएगा। ये हो जाएगा हेप्टाइन का हो जाएगा। समझ में आ रहा है। आगे देखिए ऑक्टाइन, ऑक्टाइन की बात करें, ये हो जाएगा C eight H fourteen, H fourteen हो जाएगा, ऑक्टाइन हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? यदि आपको समझ में आ रहा तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। फिर अगले नौ नाइन, नौ नाइन में क्या होगा, ये हो जाएगा सी नाइन एच, अब इसमें क्या होगा, सिक्सटीन हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, डेकाइन की बात करें, इसमें हो जाएगा सी टेन एच एटीन हो जाएगा। तो ये आपके एल्केन, एल्कीन, एल्काइन हो जाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।